जय हिंद साथियों। तो cisf Constable Fire का फर्स्ट डे का फिजिकल कंप्लीट हो चुका है। आपको पता होगा कि 26 ऑफ अगस्त से इसका फिजिकल स्टार्ट था, तो फाइनल फर्स्ट डे अर्थात आज का फिजिकल कंप्लीट हो चुका है। तो आज हम इसके कंप्लीट रिव्यू के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से वहां पर कैंडिडेट्स को सेलेक्ट किया जा रहा है, कितने कैंडिडेट को रिजेक्ट किया जा रहा है, रनिंग किस तरीके से कराई जा रही है। और यहाँ पर देख सकते हैं कितने लोगों का ग्रुप बनाया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए 170 सेंटीमीटर हाइट वालों को भी क्यों रिजेक्ट किया जा रहा है, वहां पर हाइट मेजरमेंट का कितना डिफरेंस आ रहा है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। और यहाँ पर कुल कितने कैंडिडेट पास हुए, उसके बाद वहाँ पर आपका क्या-क्या प्रोसेस होगा, तो सारा डिटेल से बात करेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इसका कंप्लीट रिव्यू आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा सभी दिन का। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि कितने कैंडिडेट्स का ग्रुप बनाया जा रहा है, अर्थात एक बार में कितने कैंडिडेट की रनिंग कराई जा रही है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो यहाँ पर ग्रुप बनाए जा रहे हैं तो हर एक सेंटर में अलग-अलग ग्रुप्स बनाए जा रहे हैं, किंतु यहाँ पर जो कॉमन है वो 100 से ज़्यादा ही कैंडिडेट का ग्रुप बनाया जा रहा है। 100 से लेकर 150 कैंडिडेट का ग्रुप बनाया जा रहा है मैक्सिमम। तो यहाँ पर देख सकते हैं किसी किसी सेंटर में 130 का बनाया जा रहा है, कहीं पर 120 का बनाया जा रहा है, कहीं पर 100 का ही बनाया जा रहा है। तो इस तरीके से वहां पर ग्रुप बनाए जा रहे हैं, तो एक बार में इतने कैंडिडेट को रनिंग कराया जा रहा है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, उसके बाद सबसे पहले हम बात करते हैं रिपोर्टिंग की। तो जैसे आप रिपोर्टिंग करेंगे, आपके Admit Card में सिक्स ए एम रिपोर्टिंग दिया होगा, किंतु फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट फाइव ए एम पर रिपोर्ट कर जाते हैं, तो आप लोग भी कोशिश करके फाइव ए एम तक वहाँ पर रिपोर्टिंग कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप फाइव ए एम तक वहाँ पर पहुँच जाएंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। तो वहाँ पर जाने के बाद सबसे पहले आपका गेट पर जो है आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे। गेट पर आपका admit card and Aadhaar card check किया जाएगा। आपका admit card Aadhaar card check करने के बाद आपको अंदर ले लिया जाएगा। वहां पर आपकी टेबलिंग कराई जाएगी, टेबल्स पर आपको जाने होंगे, वहां पर आपका फॉर्म फिलअप करना होगा। एक फॉर्म वो देंगे तो वही फॉर्म आपको फिल करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स फॉर्म फिल करने के बाद आपका हाइट मेजरमेंट होगा। तो सबसे पहले आपका हाइट मेजरमेंट होगा, आपको चेस्ट नंबर दिया जाएगा। तो रनिंग से पहले एक बार आपका हाइट मापा जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, रनिंग से पहले जो हाइट मापा जा रहा है वो नॉर्मल नापा जा रहा है। बहुत सारे कैंडिडेट इसमें हो जा रहे हैं और बहुत सारे कैंडिडेट रनिंग के बाद का जो हाइट नापा जा रहा है उसमें रिजेक्ट हो रहे हैं। तो अभी मैं कुछ कैंडिडेट का यहाँ पर रिजेक्शन फॉर्म भी दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका हाइट नापा जाएगा। अगर आप हाइट में पास होते हैं, नॉर्मल होता है, तो आपको रनिंग के लिए भेज दिया जाएगा। अगर आपका हाइट कम होता है तो आपको यहीं से रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपको एक रिजेक्शन फॉर्म दे दिया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक कैंडिडेट का कंप्लीट रिव्यू लिया हूं, तो उनके अकॉर्डिंग यहाँ पर देखिए उनका फिजिकल जहां पर था तो उनके लिए जो ग्रुप बनाया जा रहा था तो उनके यहाँ पर एक सौ अड़सठ कैंडिडेट का ग्रुप बनाया गया था। तो उसमें केवल जो फाइनल सेलेक्ट हुए थे वो 61 कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए थे। तो आप समझ सकते हैं कि कितने कैंडिडेट को यहाँ पर रिजेक्ट किया जा रहा है।
एक सौ अड़सठ में ओनली इकसठ कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए थे, तो आप समझ सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पर इसमें बहुत सारे कैंडिडेट रनिंग में आउट हुए थे और बहुत सारे कैंडिडेट हाइट में आउट हुए थे, बहुत सारे कैंडिडेट चेस्ट में आउट हुए थे। तो सबसे पहले जब आपका रनिंग कंप्लीट हो जाएगा ग्रुप में, अगर आप रनिंग कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद भी आपका पीएसटी होगा, अर्थात आपके हाइट वेट चेस्ट की माप होगी। अब देखिए फ्रेंड्स सेकंड जो हाइट की माप होती है वो बहुत ही एग्जैक्ट होती है, अर्थात अगर आपका पॉइंट वन भी कम है फिर भी वो नहीं लेंगे। अगर आपका यहाँ पर देख सकते हैं, मैं जिन कैंडिडेट का यहाँ पर दिखा रहा हूँ तो उनका पॉइंट टू सेंटीमीटर कम था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसलिए उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ उनहत्तर पॉइंट आठ सेंटीमीटर इनका हाइट मापा गया था, जबकि इनका नॉर्मल था। जैसे कि आप लोग अगर कहीं पर मापते होंगे या फिर कहीं पर इससे पहले हाइट मेजरमेंट किए होंगे या फिर आप घर पर ही मापते होंगे तो आपका एक सौ सत्तर आता होगा, किंतु वहां पर जो है बहुत ही एग्जैक्ट मापा जा रहा है, पॉइंट वन से भी कैंडिडेट को रिजेक्ट किया जा रहा है। सो इसलिए हमने लिखा कि एक सौ सत्तर सेंटीमीटर वालों को भी रिजेक्ट किया जा रहा है, तो वहां पर फ्रेंड्स बिल्कुल ही एग्जैक्ट मापा जा रहा है। तो अगर आपका हाइट जो है वो एक सौ इकहत्तर है, एक सौ बहत्तर है, तो आप बिल्कुल श्योर रहिए आपका हो जाएगा। किंतु यहाँ पर जिनका करेक्ट एक सौ सत्तर है तो उनका हाइट में थोड़ा सा डाउट्स है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए, तो हमने आपको बता दिया कि एक सौ अड़सठ में से ओनली इकसठ कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की, तो डॉक्यूमेंट्स का हमने आपको बता दिया कि गेट में आपका जो है Admit Card चेक किया जाएगा। Admit Card के पीछे आपको अपना नाम लिखना होगा, ईमेल आईडी लिखना होगा, फ़ोन नंबर लिखना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स Admit Card पर आपको एक फ़ोटो चिपकाना होगा, तो यही आपका गेट पर चेक किया जा रहा है। उसके बाद गेट पर आधार कार्ड और Admit Card चेक किया जा रहा है। उसके बाद जब आपका फाइनल फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा देन आपसे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे जब आपका फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में आपके टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट मांगी जाएगी, आपका कास्ट एंड डोमिसाइल सर्टिफिकेट मांगा जाएगा एंड उसके बाद आपका आधार कार्ड मांगा जाएगा। तो यही डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे, जनरली आप इसे लेकर जाते ही होंगे। तो यही आज के फिजिकल का रिव्यू रहा। आज के फिजिकल में ज़्यादातर कैंडिडेट हाइट में रिजेक्ट हुए हैं, बाकी हमने ग्रुप्स का आपको बता दिया। आपको फर्स्ट राउंड में जाना है, उसके बाद टोकन लेके सेकंड राउंड तक आना है, तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। बाकी आप जाइए अपना फिजिकल देके आइए, कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। कल के फिजिकल का लाइव रिव्यू भी मैं आपको दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।